नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने ही यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस video में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि Union Bank of India का ATM यानी कि Debit Card आप ऑनलाइन अपने घर पर कैसे मंगवा सकते हो। तो दोस्तों, यदि आप लोग भी online debit card मंगाना चाहते हो तो आप लोग घर बैठे मंगवा सकते हो। तो कैसे आप लोग को Union Bank of India का ऑनलाइन ATM card मंगवाना है, कहाँ से आप लोगों को जाकर ऑनलाइन करना होगा और क्या क्या वहाँ पे लगने वाला है, ये सारी जानकारी आज की इस video में डिटेल में देने वाला हूँ। तो इसलिए video को एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लीजिएगा ताकि हमारे द्वारा इसी तरह से नॉलेज video आप लोग के पास तुरंत पहुँचती रहे। Debit Card को ऑनलाइन मंगाने के लिए सबसे पहले आप लोगों को Union Bank of India का ऑफिशियल साइट पर आ जाना है। जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, मैं अभी Union Bank of India का ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। तो यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को लेफ्ट साइड में थ्री ऑप्शंस का यहाँ पे दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप लोगों को मेन्यू बटन पर क्लिक करना है। मेनू बटन पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप लोगों के सामने बहुत सारा ऑप्शन खुलकर सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को अप्लाई ऑनलाइन वाले सेक्शन पर क्लिक करना। जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो आप लोगों के सामने बहुत सा लिंक यहाँ पे खुलकर सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को सेकेंड नंबर पर क्लिक करना है, online debit card application. इस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो online debit card पे तो एक नया पेज खुलकर सामने आ जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को online debit card application का दो ऑप्शन खुलकर सामने आ जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को एक है अप्लाई online debit card और दूसरा जो है अप्लाई online debit card का एप्लीकेशन ट्रैकिंग। यहाँ से आप लोग जैसे ही अप्लाई कर दोगे तो यहाँ से आप लोग उसका स्टेटस चेक कर सकते हो। तो सबसे पहले आप लोग को अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कर देना। जैसे क्लिक कीजिएगा तो फिर ओके पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने फिर से दोबारा एक नया पेज खुलकर सामने आ जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को अपना यहाँ पे कस्टमर इन्फॉर्मेशन में आप लोगों को अपना अकाउंट नंबर डायल यहाँ पे भरना है। यहाँ पे अकाउंट नंबर भर लीजिएगा और भरने के बाद आप लोगों को यहाँ पे अपना यहाँ पे कैप्चा दिखाई देगा, वो कैप्चा आप लोगों को फिल कर लेना। कैप्चा फिल करने के बाद ओके बटन पर क्लिक करना होगा। तो ओके बटन पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप लोगों का जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा Union Bank of India में, उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। तो वो आप लोगों के पास रखना है, मोबाइल फ़ोन मोबाइल नंबर आप लोगों के पास रखना है। तो जैसे ही ओके पर क्लिक कीजिएगा तो ओटीपी जाएगा। ओटीपी जाने के ओटीपी डालकर यहाँ पे आप लोगों को कंफर्म बटन पर क्लिक करके आप लोगों को कंफर्म कर लेना है। कंफर्म करने के फिर से आप लोगों के सामने नया यहाँ पे सेक्शन खुलकर सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को आधार नंबर और पैन नंबर दिखाई देगा। तो आप लोगों को कोई एक यहाँ पे फिल करना होगा। तो आधार नंबर यदि डालना चाहते हैं तो उस पर क्लिक कर देना, यदि पैन नंबर देना चाहते हैं तो कोई भी आप लोग को दे सकते हो। तो जैसे ही आधार नंबर पर क्लिक कीजिएगा तो उस पर सामने आप लोगों को यहाँ पे खाली बॉक्स दिखाई देगा। इस पर आप लोगों को आधार नंबर फिल करना है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जो आप लोगों के आधार नंबर में है वो सेम डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल करना है और कन्फर्म बटन पर क्लिक कर देना। कन्फर्म बटन पर क्लिक करने के कार्ड सिलेक्शन का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे आप लोगों को कार्ड सिलेक्शन में डोमेस्टिक और डोमेस्टिक इंटरनेशनल, आप लोग कैसा कार्ड चाहते हो, यदि आप लोग इंटरनेशनल Debit Card चाहते हो तो डोमेस्टिक यहाँ पे दोनों चाहते हो तो उस पर क्लिक कर देना। यदि आप लोग डोमेस्टिक चाहते हो तो उस पर डोमेस्टिक पर क्लिक कर देना। डोमेस्टिक पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को कन्फर्म बटन पर क्लिक करना। फिर से दोबारा आप लोगों को कार्ड सिलेक्शन में आप लोगों को दोबारा ऑप्शन दिखाने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग को पूछा जाएगा आप लोग को कौन सा कार्ड चाहिए, रुपए, वीज़ा, मास्टर कार्ड, तो जो भी आप लोगों को कार्ड चाहिए उस पर क्लिक कर देना। जैसे ही आप लोग को यहाँ पे कोई भी आप लोग कार्ड सेलेक्ट कर लेते हो, कन्फर्म पर क्लिक करते हो तो उस कार्ड पर आप लोग को क्या नाम चाहिए तो वो आप लोगों को यहाँ पे लिखना है। सिग्नेचर यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप लोग को जो भी कार्ड पर नाम चाहिए वो आप लोग को इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे लिख देना है और टाइप करने के बाद आप लोग को कम्युनिटी एड्रेस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोग का जो भी डिलीवर किया जाएगा यहाँ पे ATM card debit card को, तो आप लोग को कहाँ पे मनाना है, या यानी आप लोगों को ब्रांच एड्रेस पर मनाना है या आप लोग को घर पे मंगाना है, तो वो आप लोग को क्लिक कर देना। तो आप लोग को यदि घर पर मंगाना है, ऑर्डर यहाँ पे करवाना है, तो आप लोग को कम्युनिटी एड्रेस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग को कन्फर्म बटन पर क्लिक कर देना। कन्फर्म बटन पर क्लिक करने आप लोगों का Debit Card सक्सेसफुली ऑर्डर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये ऑनलाइन अप्ली ऑर्डर हो चुका है और इसका रेफरेंस नंबर भी मिल चुका है। तो दोस्तों ये आप लोगों का सक्सेसफुल आप लोग यहाँ पे Debit Card को ऑनलाइन कर दिए गए हो और आप लोगों का Debit Card online हो चुका है। तो आप लोग को स्टेटस कैसे चेक करना है, यहाँ पे आप लोग का जो भी रेफरेंस नंबर मिला होगा उसको कॉपी कर लेना है। तो फिर से आप लोगों को उसी सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन ट्रैकिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों का जो भी यहाँ पे आप लोगों ने वहाँ पे कॉपी किया हुआ था उस यहाँ पे रेफरेंस नंबर को, तो वो आप लोगों को रिक्वेस्ट आईडी यहाँ पे डाल लेनी है। वो डालने के बाद आप लोगों को आई ओम नेट रोबोट पर क्लिक कर लेना है और इस पर आप लोगों को कैप्चा को फिल करना है। यहाँ पे आप लोगों को ट्रैकिंग जो भी होगा वो आप लोग को शो कर दिया जाएगा, जो आप लोगों ने यहाँ पे ऑनलाइन यहाँ पे ऑर्डर किया हुआ है। तो आप लोगों को यहाँ पे सारा जानकारी दिखा दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग ऑनलाइन मंगवा सकते हो अपने Debit Card को। तो दोस्तों I hope की video आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारे द्वारा इसी तरह से अगली video आप लोग के पास तुरंत पहुंचे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।